Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं क्या kvs की इंटरव्यू की प्रिपरेशन के लिए हमें coaching लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि coaching के लिए बहुत ज़्यादा अमाउंट लिया जा रहा है और सब लोग बहुत ज़्यादा घबराए हुए हैं क्या coaching लेना सही है या नहीं, क्योंकि इतने सारे बच्चे ले रहे हैं, कहीं हम पीछे ना रह जाए। क्या हमें coaching लेनी चाहिए, क्या इसके नुकसान हैं या क्या इसके फ़ायदे हैं, ये सारी बातें हम वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ बताऊंगी क्या normalisation hoga ya nhi होगा, मार्क्स बढ़ेंगे या नहीं बढ़ेंगे या फिर घटेंगे। ये सारे पॉइंट्स मैं आज की वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, अच्छा लगता है। तो देखिए फ्रेंड्स, पहले हम बात कर लेते हैं इंटरव्यू के बारे में। देखिए, अगर आप इंटरव्यू के लिए coaching लेना चाहते हैं तो मैं आपको इसके फ़ायदे और नुकसान दोनों ही बता देती हूँ। देखिए, जब भी हम इंटरव्यू के लिए coaching लेते हैं तो हमें बहुत सारी चीज़ें पता लगती हैं, मतलब कि जो हम खुद से इवैल्यूएट नहीं कर सकते हैं वो सारी चीज़ें भी हमें पता लगती हैं, ठीक है। साथ ही साथ हमें एक आइडिया हो जाता है कि हमें किस तरीके से इंटरव्यू देना है, क्योंकि सामने वाला हमें हमारी गलती बता देता है, ठीक है। बट देखिए फ्रेंड्स, मतलब मैं एक चीज़ आपसे ज़रूर शेयर करना चाहूँगी। देखिए, कुछ बातें तो ना हमें ऑलरेडी पता है कि इंटरव्यू में क्या-क्या पूछा जाता है। इतना ज़्यादा डाटा अवेलेबल है ना यूट्यूब पर कि आप खुद से आइडिया लगा सकते हैं कि किस किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और उनका हमें किस तरीके से जवाब देना है। अब बात आ जाती है हमारी गलती बताने की। तो देखिए, आप फ़ोन में रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, जैसे जिस तरीके से मैं अभी रिकॉर्डिंग कर रही हूँ, और कई लोग बताते भी हैं कि मैं क्या गलती कर रही हूँ। कई बार मुझे ये भी, अ, कमेंट्स आते हैं कि मेरी वॉइस अच्छी नहीं है, या फिर कई बार ये भी बोलते हैं कि आप आई कांटेक्ट नहीं कर रहे हैं। तो देखिए, आपकी गलती जो पब्लिक होती है वो बता देती है। सिमिलरली अगर आप वीडियो अपनी आप खुद से देखेंगे तो आपको भी समझ में आएगा कि आप क्या गलती कर रहे हैं, क्या गलती नहीं कर रहे। तो ये बेसिक काम आप घर पर भी कर सकते हैं और आपको इसमें शर्म भी नहीं आएगी और आप थोड़ा खुलकर बोल पाएंगे। एक कमरे में अपने आप को पैक कर लीजिए, उसके बाद अपने फ़ोन की रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दीजिए और जितने भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, जो ज़्यादातर इंटरव्यू में पूछे जाते हैं, उनके आंसर देना स्टार्ट कीजिए। उसके बाद आपको अपनी रिकॉर्डिंग अच्छे से बैठ कर देखनी है, अपनी आईज़ देखनी है और अपना बॉडी पोस्चर देखना है। तो मतलब यकीन मानिए, ये सारी चीज़ें हम घर में देख सकते हैं। और एक बात और बताती हूँ, हम जब हम किसी चीज़ की ज़्यादा प्रैक्टिस कर लेते हैं ना, तो इंटरव्यू में जो साइकोलॉजिस्ट बैठा होता है ना, उसे पता लग जाता है कि हमने बहुत ज़्यादा प्रिपेयर किया है इस आंसर के लिए, तो उसका भी आइडिया उसे हो जाता है। इसलिए मैं आपसे हमेशा बोलती हूँ कि हमें इस तरीके से प्रिपेयर करना है कि उसे नेचुरली लगे कि बस अचानक से हमसे क्वेश्चन पूछा गया था और अचानक से हमने आंसर दे दिया है, वो भी इतने बेहतरीन तरीके से। तो इस चीज़ की भी अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, पर इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं करनी है कि सामने वाले को ये लगे कि आप बिल्कुल रट्टा मार के आए हैं और सीधा का सीधा वो रटा रटाया आपने उगल दिया है, ठीक है। तो ये गलती हमें नहीं करनी है। अब बात रही कि हमें coaching लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, तो जैसे कि मैंने आपको बताया, जो बेसिक चीज़ें हैं वो हम घर में कर सकते हैं। अब देखिए, हम coaching क्यों लेते हैं, ताकि हमारा डर खुल जाए। तो देखिए, अगर आपके पास एक स्पेसिफिक अमाउंट नहीं है, आप coaching अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तो आपके जो फ्रेंड्स होते हैं, सच बता रही हूँ, फ्रेंड्स ऐसे होते हैं ना कि वो आपकी गलतियाँ ना बहुत ज़्यादा बताएँगे, सही चीज़ कभी नहीं बताएँगे कि आप क्या अच्छा कर रहे हैं, लेकिन गलतियाँ बहुत अच्छी बताएँगे। अपने फ्रेंड्स को बोलिए कि आपका इंटरव्यू देखें, मतलब मान लीजिए अगर आपके फ्रेंड आपके आसपास अवेलेबल नहीं है तो जो रिकॉर्डेड फॉर्म में आपकी वीडियो है आप उन्हें भेज दीजिए, वो आपको बता देंगे। पर जो फ्रेंड्स हो वो आपके ट्रू फ्रेंड्स हो, ऐसा नहीं है कि बस हाँ मतलब आपका मन रखने के लिए बोल दिया कि यार तूने बहुत अच्छा दिया है, तूने बहुत अच्छा बोला है। उनसे बोलिए कि इसमें सिर्फ गलतियाँ बतानी है, मैंने क्या सही किया है वो नहीं बताना है, क्योंकि जो सही किया है वो आपको भी पता है कि आपने क्या सही किया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपनी इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर सकते हैं। साथ ही साथ देखिए, मुझे ऐसा लग रहा है यूट्यूब पर इस वक्त पोएम्स का बहुत ज़्यादा भंडारा लगा हुआ है, सब लोग सिर्फ हिंदी और इंग्लिश की पोएम का डेमो देने में लगे हुए हैं। पर यकीन मानिए, अगर यूट्यूब हम देखते हैं तो जो हमारा इंटरव्यू ले रहा है वो भी यूट्यूब देखता है और सब समझता है कि coaching वाले क्या पढ़ा रहे हैं बच्चों को, ठीक है। तो मेरा को ऐसा लगता है कि वो ये सब नहीं पूछने वाला, वो मैथ्स और ई वी एस से टॉपिक्स बहुत ज़्यादा पूछे जाएँगे। तो मेरा यकीन मानिए, आप एक काम करिए, मैं ये नहीं कह रही कि आपको पोएम प्रिपेयर नहीं करनी है, आप हर जगह से प्रिपेयर करिए, हर से एक सब्जेक्ट में एक एक टॉपिक अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए। बाकी के जो अदर टॉपिक्स हैं ना वो भी हल्के हल्के से प्रिपेयर करते रहिए। मतलब कि आपको स्टार्टिंग कैसे करनी है ना हर एक टॉपिक का देख लीजिए, क्योंकि मान लीजिए अगर आपकी पसंद का टॉपिक आपको नहीं दिया गया, अगर आपको उन्होंने टॉपिक दिया तो आप क्या करेंगे, तो आपको एक स्टार्टिंग पॉइंट कैसे करनी है आपको उसका आइडिया होना चाहिए। तो मान लीजिए आपने ट्रांसपोर्ट वाला टॉपिक उठा लिया, अब मतलब और आपका लक है कि सामने वाले ने भी ट्रांसपोर्ट वाला टॉपिक दे दिया, तो आपको ना ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा सोचने में, क्योंकि आपने जो इसको थोड़ी बहुत स्टार्टिंग कैसे करनी है वो आपने प्रिपेयर कर सकता है। तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा ये सोचने में कि आपको उसकी स्टार्टिंग कैसे करनी है, क्योंकि आपने पहले से प्रिपेयर कर रखा है। आप सीधा बच्चों से पूछना, आज बच्चों आप स्कूल आए, अच्छा तो कैसे आए, अच्छा तो गर्मियों की छुट्टियों में जब हम घूमने जाते हैं तो हम कैसे जाते हैं, मतलब आ, कोई एरोप्लेन से जाता है क्या, कोई बस से जाता है क्या, कोई रिक्शा से जाता है क्या। तो इस तरीके से हम स्टार्टिंग कर सकते हैं, तो सोचने में टाइम नहीं लगेगा। सिमिलरली अदर टॉपिक्स पे आप सारे प्रिपेयर करके रखिए, उनका जो स्टार्टिंग पॉइंट है ना वही प्रिपेयर करके रखिए, क्योंकि देखिए बीस हज़ार बच्चों का इंटरव्यू लेना है तो एक दिन में शायद चार सौ पाँच सौ बच्चे निपटाए जाए, तो उनके पास भी इतना टाइम नहीं है कि वो आपका पूरा डेमो देखेंगे। बस आपको उनको स्टार्टिंग में इंप्रेस करना है। तो सारे टॉपिक्स के जो इनिशियल्स होते हैं ना, मतलब कि आपको कैसे स्टार्ट करना है अपने टॉपिक को, बस वो प्रिपेयर करके रखिए। और बाकी के हर एक चैप्टर में से, मतलब हर एक टॉपिक में से, सब्जेक्ट में से आपको एक एक टॉपिक अच्छे से प्रिपेयर करना है। मान लीजिए बोल दिया मैथ्स पढ़ाओ, तो आपको बस एक टॉपिक अच्छे से प्रिपेयर करके जाना है अपने आप से। पहले तो उनसे पूछ लेना है कि सर क्या पढ़ाना है, अगर वो बोलते हैं अपने मन का पढ़ाना है तो, तो आप जो प्रिपेयर करके आए हैं वो पढ़ा देना अच्छे से, ठीक है। अगर वो आपको कोई भी अपने आप से टॉपिक देते हैं, मान लीजिए उन्होंने बोल दिया प्राइम नंबर्स, ठीक है, तो आप उसका प्रिपेयर करके जाइए कि मुझे अगर बोल दिया इनकेस कि प्राइम नंबर्स पढ़ाओ तो मैं कैसे पढ़ाऊँगा। कहने का मतलब यह है कि फर्स्ट टू लेके फिफ्थ तक की सारी बुक्स उठाइए, सारे बुक्स के जो इनिशियल पॉइंट्स होते हैं ना कि किस तरीके से हमें टॉपिक को इंट्रोड्यूस करना है, वो सब फटाफट से देख लीजिए। कुछ समझ में नहीं आ रहा तो यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा वीडियोज़ पड़ी हुई हैं, आप सर्च मार सकते हैं कि इवन ऑड कैसे पढ़ाएँ, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग कैसे पढ़ाएँ, उनके बस जो स्टार्टिंग पॉइंट्स होते हैं ना वो अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, ठीक है। और अब हम घूम फिर कर उसी वाली बात पे आते हैं, क्या इंटरव्यू के लिए coaching ले। तो देखिए इंटरव्यू की coaching लेने का ना मुझे अभी तक कोई बेनिफिट नहीं लग रहा। पहले मैंने सच में खुद से सोचा हुआ था कि मैं लूँगी, पर अभी मुझे ऐसा लग रहा है कि इसकी क्या गारंटी है, जहाँ से हम coaching ले रहे हैं वही क्वेश्चंस हमसे उठाकर वही पूछे जाएं, ठीक है। ऐसा नहीं हो सकता है ना, क्योंकि इतने सारे बच्चे हैं ना, सबसे एक ही सवाल तो नहीं पूछा जाएगा ना, अलग-अलग सवाल ही पूछे जाएंगे। तो मुझे अब कोई बेनिफिट नहीं लग रहा है। मुझे ऐसा लग रहा है मैं जितनी ज़्यादा खुद से प्रैक्टिस करूँगी ना उतना ज़्यादा अच्छा होगा। तो जो मैंने आपको स्ट्रैटेजी बताई है मैं यही फॉलो करने वाली हूँ। मैं क्या करने वाली हूँ, फर्स्ट से लेकर फिफ्थ तक की सारी बुक्स उठाने वाली हूँ, सबके इनिशियल्स तैयार करने वाली हूँ, साथ ही साथ कुछ टॉपिक्स हर एक सब्जेक्ट के खुद से प्रिपेयर करने वाली हूँ कि अगर कोई भी सब्जेक्ट दे दे तो मैं इस तरीके से प्रिपेयर करूँगी। और सबके वीडियोज़ मैं आपको डाल दूँगी ताकि आपको भी आइडिया होता रहे कि किस तरीके से मैं प्रिपेयर कर रही हूँ और मेरी प्रिपरेशन भी आपके साथ स्टार्ट होती रहे। लेकिन मैं अभी प्रिपेयर नहीं कर पा रही हूँ, सच बता रही हूँ। मैं क्या कर रही हूँ, मैं सिर्फ रीडिंग कर रही हूँ हर एक बुक की, मतलब लाइक ई वी एस की भी एंड इंग्लिश हिंदी मैंने भी छोड़ रखा है एंड मैथ्स की, क्योंकि मुझे लग रहा है सबसे ज़्यादा टॉपिक्स यहीं से पूछे जाएंगे। अगर आपको भी ऐसा लग रहा है तो आप भी मेरे साथ इस तरीके से प्रिपेयर कर सकते हैं। और अभी तो खैर हम श्योर भी नहीं है कि हमारा नंबर आएगा या नहीं आएगा, पर पॉजिटिव रहने में क्या घाटा है। जैसे कि मैंने आपको बताया था डेमो हर जगह काम आता है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा देख ले रही हूँ, इतना टाइम मुझे यहाँ पे नहीं मिल पा रहा है। और ये मुझे इंपॉर्टेंट लगी तो मैंने कहा शेयर कर देती हूँ। और कल मैंने एक वीडियो शेयर की थी आपके साथ जिसमें मैंने आपको दिखाया था कि मेरी भतीजी किस तरीके से पोएम का डेमो दिखा रही थी। मुझे सच में वो रियल अच्छा लगा, पर ज़्यादा लोगों ने वो वीडियो देखी नहीं है, मुझे पता नहीं क्यों, आ, लेकिन उसे देखिएगा क्योंकि आपको किस तरीके से एक्शंस करने हैं ना उसका आइडिया हो जाएगा। हालांकि वो भी एक पोएम से रिलेटेड ही वीडियो है, लेकिन अच्छी है, प्लीज़ उसे देखना ना भूलें, ताकि जो प्रॉपर एक्शन है, मतलब क्योंकि वो केवी में ही पढ़ रही है ना, तो केवी में किस तरीके से पढ़ाया जाता है एक्शंस के साथ वो मैंने आपको दिखा दिया है, तो एक बार देख लेना प्लीज़ उस वीडियो को भी। तो अभी मेरा बस इतना ही कहने का था कि इंटरव्यू के लिए coaching अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो ले लेना, वरना कोई नुकसान नहीं है। आप अच्छे से प्रिपेयर करिए दीजिए खुद से ही। ऐसा नहीं है जो खुद से प्रिपेयर करते हैं उनका सिलेक्शन नहीं होता, होता है, बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि उनका जो सेल्फ कॉन्फिडेंस होता है वो ज़्यादा होता है। coaching से प्रिपेयर करके आते हैं ना तो वो सिर्फ रट कर आ जाते हैं कि हमसे ये क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, और जब रियल लाइफ सिचुएशन को वो फेस करते हैं तो वहाँ फेल हो जाते हैं। तो इतनी ज़्यादा डरने की बात नहीं है। और भी मेरे एक अंकल हैं केवी में, आ, मतलब कि उन्होंने बोर्ड वोर्ड के एग्जाम्स भी वगैरह बनाए हुए हैं, बहुत ज़्यादा इंटरव्यू भी फेस किए हुए हैं। पहले वो एटॉमिक रिसर्च में थे, तो वहाँ पे लगभग उन्होंने मुझे बताया था कि उनका एक घंटे इंटरव्यू चला था। तो उन उनके भी कुछ एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अभी मुझे उनसे सैटरडे को मिलने जाना है, सैटरडे या संडे जब भी वो फ्री होंगे आ, तो मैं उनसे मिलने जाऊँगी। अगर हो सका तो उनके साथ वीडियो भी शूट करूँगी, अगर वो मान जाते हैं तो, ताकि जो बेनिफिट मुझे मिलने वाला है वो आपको भी मिल जाए। तो इतनी सी बात थी जो मुझे आप तक पहुँचानी थी। अब बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन के बारे में, जो थी normalisation के बारे में। देखिए हंड्रेड परसेंट normalisation होगा ही होगा, क्योंकि केवी पहले भी normalisation कर चुका है और उसका एक फॉर्मूला भी है। बहुत सारी वीडियो चली हुई है यूट्यूब पे, सर्च मार लेना, वो आपको उसे समझा भी देंगे किस तरीके से normalisation अप्लाई हुआ हुआ है। तो देखिए इसमें कोई दोहराया नहीं है, बेशक से उनकी नोटिफिकेशन में नहीं लिखा था कि normalisation होगा, बट मैं श्योर हूँ कि normalisation होगा, तो बेफिक्र रहिए।
नंबर का तो ये है, देखिए हम लोग क्या कर रहे हैं ना, हम खुद से ही सोच रहे हैं कि हमारी शिफ्ट डिफ़िकल्ट थी क्योंकि हमने एग्ज़ाम दिया है, हम अच्छा नहीं कर पाए तो हमारी शिफ्ट शिफ्ट डिफ़िकल्ट थी। अट्ठाईस वाला कहता है हमारी थी, चौबीस वाला कहता है जैसे कि हम सब कह रहे हैं कि हमारी थी, बाईस वाला कहता है कि हमारी थी क्योंकि हमें रिमझिम नहीं पता था रिमझिम आ रही है, इक्कीस वालों को नहीं पता था रिमझिम आ रही है। तो इस तरीके से सबको यही लग रहा है कि हमारी शिफ्ट डिफ़िकल्ट थी। बट देखिए जब पूरा डाटा कलेक्ट होगा, उसका एवरेज निकाला जाएगा, तभी रियल बात पता लगेगी कि इसकी शिफ्ट डिफ़िकल्ट थी और उसी के अकॉर्डिंग नंबर बढ़ाए जाएंगे। एंड इतना नंबर नहीं बढ़ने वाले कि दस पंद्रह नंबर बढ़ जाए, तीन से चार नंबर बढ़ने वाले हैं बस, तो ज़्यादा उम्मीद मत रखिएगा। और उसके बाद ही रियल कट ऑफ का देखते हैं क्या निकल कर आती है। तो तब तक के लिए पॉजिटिव रहिए और प्लीज़ अगर आपके नंबर हंड्रेड से कम है तो मतलब मैं बता रही हूँ आप डी ट्रिपल एस बी की या अदर एग्जाम्स की तैयारी कर लीजिए। मैं आपको किसी भी धोखे में नहीं रखना चाहूँगी, जैसे कि मैं हमेशा अपनी हर वीडियो में कहती हूँ। बट ये है कि होप नहीं हारनी है, ये एग्ज़ाम नहीं तो कोई और एग्ज़ाम, ऐसा कुछ नहीं है कि आपने केवी नहीं निकाल पाए तो आप कोई और एग्ज़ाम नहीं निकाल सकते। देखिए लोगों के ना टेंथ और ट्वेल्थ में भी मार्क्स कम होते हैं लेकिन वो यूपीएससी क्रैक कर लेते हैं, ठीक है। तो इतनी कोई घबराने वाली बात नहीं है, हमेशा पॉजिटिव रहें और खुद से भी अपने एफर्ट्स करने हैं, ऐसा भी नहीं है कि एफर्ट्स करना ही छोड़ देना है। तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो ज़रा सी भी पसंद है तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलना। Bye bye.